आज बनेंगे chicken मून्स। तो इसके लिए मैंने यहाँ बाजू पे कोबिज लिया है, कैप्सिकम और गाजर। तो चलो स्टार्ट करते हैं रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो सबसे पहले पानी डालना है। पानी डालते हैं, पानी को गर्म करने रख देते हैं। पानी गर्म होता है, ऐसे ही इसमें जाएगा थोड़ी सी शक्कर, थोड़ी सी नमक और थोड़ा सा चोखा घी। तो रेसिपी मैं फटाफट दे रही हूँ, सॉरी फ्रेंड आज क्योंकि Ramzan का महीना चल रहा है, रोज़ा रखा है, तो जल्दी जल्दी आप लोगों के पास भी टाइम नहीं होता और मेरे पास भी टाइम नहीं है, इस वजह से मैं chicken मून्स बना रही हूँ। बहुत ही टेस्टी 2023 की रेसिपी है ये। तो बस यहाँ बाजू पे मैदा डाल दिया है, पानी गर्म हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसमें मैं तीन चमची मैदा डाल दूँगी। ये तीन चम्मच यानी मैदा डाला है, थोड़ा सा पानी है इसमें। आटा गूंथते इस तरह से इसको अच्छे से लम्स नहीं पड़े, इस तरह से अच्छे से इसको चला लेना है। बहुत ही अच्छे से हला हला करना है ताकि लम्स नहीं पड़े और अच्छे से आटा गूंथते इस तरह से इसको गूंद लेना है, पका लेना है। तो बस मैं यहाँ बाजू पे अच्छे से ये chicken मून्स के लिए मैदे का आटे को, जैसे पापड़ी का आटा तुम लोट किस तरह से वो करते, इसी तरह से यहाँ बाजू पे अच्छे से इसका पानी जितना भी डाला है उसको सुखा लेना है। तो इस तरह से कुछ मेरा ये तैयार हो चुका है डो मैदे का। और अब चलते हैं chicken की तरफ। तो मेरे पास बोनलेस chicken था, उसका वो मैंने घर में ही अच्छा वॉश करके ने फिर खीमा कर लिया है। तो यहाँ खीमा तैयार है। सबसे पहले कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई के अंदर डालेंगे एक चमची बटर। बटर मेल्ट होता है, उसके बाद में इसमें जाएगी प्याज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ बाजू पे मैंने एक डली प्याज डाली है और प्याज को थोड़ी सी सोते करनी है, बहुत ज़्यादा सोते नहीं करनी है, बस उसकी थोड़ी सी क्रंची क्रंच ले आना है। और अब इसमें जाएगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम chicken. Chicken खीमा मतलब <laughs> सॉरी फ्रेंड, तो रोज़ा लग जाता है, थोड़ा सा रोज़ा है तो लगता नहीं है, लेकिन रोज़ा रख के थोड़ा सा हो जाता है। और अब इसमें जाएगा अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक स्वाद अनुसार, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम को फास्ट कर देनी है। और यहाँ पे जितनी भी मैंने वेजिस काटी है, ये क्या बोलते हैं, कैरेट और कैप्सिकम। और ये है मेरे पास में कॉर्न फ्रोजन है मेरे पास में।
और यहाँ पे ये अच्छे से भुना जाता है तो उसके बाद में ये अमूल का क्रीम मैं इसमें डालूँगी।
और इसमें जाएगा अमूल बटर। मैंने फ्रीजर में रख दिया था बटर को, तो थोड़ा सा फ्रिज बन गया है अब तो।
अमूल का क्रीम अगर आपके पास ना होवे तो आप क्या करते हो ऑप्शन में?
आप और आपके पास नहीं है बटर, ये नहीं है क्या क्रीम नहीं है, तो आप लोगों को क्या करना है, थोड़ा सा लेना है कॉर्नफ्लावर, दो चमची कॉर्नफ्लावर है और उसमें मैंने थोड़ा सा दूध डाल दिया और इसको अच्छे से कॉर्नफ्लावर और दूध को मिश्रण को अच्छे से मिला लेना है। आगे क्या क्या है तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करना, अगर स्किप करके देखेंगे तो फिर रेसिपी में गड़बड़ हो जाएगी। तो बस यहाँ chicken को थोड़ा सा गला लिया है और उसमें डाल दी है ग्रीन चिली, अच्छे से। और यहाँ कैप्सिकम, कैरेट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के डाल दिया है। और ये वेजिस को भी अच्छे से थोड़ा सा गैस की फ्लेम को मैं यहाँ पे फांस कर देती हूँ और फांस करके अच्छे से थोड़ा सा इनको चला लेते हैं, भून लेती हूँ ताकि इसकी क्रंची क्रंची अच्छा सा एकदम क्रंच आ जाएगा। और chicken भी है तो थोड़ा सा कच्चा है तो भी गल जाएगा। तो यहाँ बाजू पे थोड़ी देर के लिए मैं इसको अच्छे से भून चुकी हूँ और ये तो डालना ही भूल गई, तो कॉर्न भी डाल देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के मैं पे मैंने यहाँ पे कॉर्न भी डाल दिए हैं। तो रोज़ा लग गया इतने में, बकरीद सब ऐसा हो रही है। सॉरी फ्रेंड, आप लोग थोड़ा आज की वीडियो में थोड़ा सा एडजस्ट कर लो क्योंकि आज मेरे को रोज़ा बहुत ज़्यादा ही लग चुका है, ऐसा लग रहा है वही सवर मैं अच्छे से नहीं कर पा रही हूँ। तो कोई बात नहीं, आप लोगों को वीडियो बहुत ही अच्छी देखने से मिल रही है, वही सवर की कोई ज़रूरत भी नहीं है। और फिर इसके अंदर जाएगा ये जो मैंने कॉर्नफ्लावर और दूध का मिश्रण जो डाला हुआ है वो बिस्मिल्लाह बोल के नहीं इसमें डाल देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
तो मैं यहाँ ही हूँ तो क्यों मारूँगी?
छोटी सी ब्रेक। हाजी साहब कुछ कह रहे थे, हाजी साहब ऑफिस जा रहे, अल्लाह हिफाजत करे। तो बस यहाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के मैंने कॉर्नफ्लावर डाल दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहुत ही ये ये रेसिपी इतनी अच्छी इतनी अच्छी बनी थी ना, एक बार ज़रूर से इस तरह से आप लोग ट्राई ज़रूर करना chicken moon बनाने की। और इसमें थोड़ा सा दूध और भी डालना लगता है, मेरे को थोड़ी सी कोरी लगती है, थोड़ा सा लिक्विड अच्छा लगेगा। और मेरे को ऐसा लगता है chicken थोड़ी सी गली नहीं है, तो बस chicken भी गल जावे, इस वजह से मैंने थोड़ा सा दूध और डाल दिया है। और ये 2023 की रेसिपी है। और इसमें वाइट पेपर यानी वाइट पेपर काली मिर्ची है, काली मिर्ची नहीं वाइट पेपर मिर्ची है कि जो सफ़ेद काली मिर्ची बोलते हैं ना वो, चिली फ्लेक्स डालना है इसमें। और फिर इसमें ओरोगानो मिक्स मिक्स हर्ब है क्योंकि 2023 की रेसिपी है, चाट मसाला और वाइट पेपर। अगर आपके पास वाइट पेपर नहीं है तो आप ब्लैक पेपर, काली मिर्ची, ब्लैक काली मिर्ची भी डाल सकते हैं अगर सफ़ेद काली मिर्ची नहीं है तो, तो चलेगी, लेकिन वाइट ब्लैक पेपर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो बस यहाँ बाजू पे सबको मैंने अच्छे से ये मिक्स कर लिया है। और अब इसमें जाएगा मोज़रेला चीज़। अगर चीज़ भी आपके पास ना हो तो भी कोई बाधा नहीं, जितना डालते इतना टेस्ट अच्छा आता है। तो बस यहाँ बाजू पे मैंने चीज़ डाला है, मैंने बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं डाला क्योंकि बहुत चीज़ खाने से फिर बॉडी बहुत ज़्यादा वेट बढ़ गया है। तो अभी Ramzan में खा पी के बहुत वेट नहीं बढ़ाना है, थोड़ा वेट कम करना है क्योंकि शादी में जाने का है, तो अभी बॉडी ज़्यादा नहीं बढ़ानी है, इस वजह से मैंने थोड़ा डाला है। अगर आप ज़्यादा डालो, डालना चाहे तो डाल सकते हो, अच्छा लगेगा। और यहाँ बाजू पे जो मैंने मैदे का मिश्रण तैयार करा था वो भी अल्हम्दुलिल्लाह ठंडा हो चुका है। तो इसकी आटा की लोई बना के इसकी रोटी बना लेनी है, बड़ी एक रोटी बना लेनी है। तो मैं पहले रोटी बना लेती हूँ, क्योंकि मेरे से मैनेज नहीं हो रही थी। तो मैंने क्या करा, मेरा आटा थोड़ा सा नरम हो गया था तो मैंने प्लास्टिक नीचे सीट रखी और ऊपर भी प्लास्टिक की सीट रख के, इंडियन जुगाड़, हम इंडियन लोग हैं तो जुगाड़ करना तो हमारी नस नस में है। तो बस इंडिया के लोग जुगाड़ करने में पहला नंबर। तो ये गिलास हमारे पास सब घर में होता है, इस तरह से मैंने कट कट कर लिया। और अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के मैं जैसे वो क्या बनाते हैं हमारे वहाँ घुघरे बनाते ना, बस इसी तरह से सारे ये बना लेने। लेकिन इन अल्लाह साबिरीन, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। तो कोई बात नहीं, इंडियन लोग हैं, जुगाड़ कर ही लेंगे। तो यह बाजू पे देख लो, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। सब यहाँ बाजू पे छोटे छोटे moon बनाते, लेकिन हम इंडिया के लोग वाकई में moon बड़ा होता है, छोटे नहीं होते। तो हमने इंडिया का एकदम बेस्ट moon बनाया है। तो मेरे सारे chicken मून्स बन के तैयार है। अंडे, दो अंडे हैं, उसमें चिली फ्लेक्स और नमक डाल के अच्छे से मैंने फेंट लिया है। और ये है ब्रेड क्रम। नो तेल की मैंने फ्राई पैन रख चुकी हूँ। यहाँ बाजू सारे मून्स बन चुके हैं। तो मून्स का शेप नहीं आ रही है तो कोई बात नहीं, छुरी से लेनी है और moon का शेप दे देना है। इंडिया के लोग जुगाड़ करने में फर्स्ट नंबर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस ये बहुत ही नाजुक हो चुके थे, मैंने फ्रीजर में इसको रख देने थे, फ्रीजर में रख देते तो कड़क हो जाता, लेकिन रोज़ा बहुत लगा था इस वजह से थोड़ा सा मेरे यहाँ, और अजान का टाइम भी हो रहा था, इधर बुआ बूम हो रही थी कि देर हो रही है। तो बस यहाँ बाजू पे मेरे chicken moon pie बन के बिल्कुल तैयार है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये recipe एक बार ज़रूर ट्राई करना, लेकिन ये जो आटे का मैनेज आपसे हुए नहीं तो मेरे से ये मैनेज नहीं हुआ था और अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मैंने chicken moon pie बना के तैयार करे और आपको दस्तरखान पे भी दिखाऊंगी कि कैसे बने, आपको टेस्ट भी बताऊंगी और आपको ये देखो तोड़ के भी बताती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कितना सॉफ्ट है, कितना सॉफ्ट बना है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और मैंने एक हाथ में मोबाइल पकड़ा है तो इस वजह से मैं थोड़ा सा आपको अच्छे से नहीं दिखा सकती हूँ। बाकी ये बहुत ही मस्त बनी है। और यहाँ बाजू पे मैंने चटनी, चटनी कौन सी है, बहुत ही अच्छी हैगी, सॉस हैगा। और हाजी साहब समोसे भी लेकर आ गए थे। और अभी बस हमारी Ramzan की आमद दामद चल रही है तो दस्तरखान लग चुका है। और हमारे रोज़ा हम खोले तो हमारे को इनको भी रोज़ा खुलाना पड़ता है। और एक नंबर chicken, बहुत ही अच्छे chicken मून्स बने थे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। एक बार ज़रूर से ट्राई करना। तो आज की मेरी वीडियो यहीं तक थी। अल्लाह हाफिज़, फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। खूब सारी दुआओं में याद। और आपको मेरी ये recipe कैसी लगी friend, कमेंट करके ज़रूर से बताना, क्योंकि मैं रोज़ा रख के भी आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी recipe देने की कोशिश करती हूँ। अल्लाह हाफिज़।